हेलो गाइस तो बोरूटो मांगा का चेप्टर नमबर 79 आ चुका है और क्या ही आया है मुझे लग रहा है राइटर ने वक्त बदल दिये चस्पात बदल दिये वाले डाइलोग को पूरी तरह से ध्यान में रबते हुए ये चेप्टर को लिखा है खेर मजाक से हिटकर चलते जाता है जहांपर बोरूटो को ओ सब्सक्र 210 को और भी के छक्त वह एसके लिकर्च जाना और वह सबादर्द हुए और 2ữa Sixty' को अकेला मत जाने तो तुम भी उसके साथ जाओ और साराडा भी उसके पीछे जाने लगती है और दूसरे तरफ कावा की अपना चक्रा को बहुत जादा यूज कर चुका है तो वो बहुत जादा एक्सॉस्टेड हो चुका है अब वो इतना ठक चुका है कि वो अपने चक्रा को एरेज भी नहीं रख पारा और फिर उसे आवाज सुनाई देती है कि हमने तुम्हें ढूंट लिया और ये सुनकर कावा की फटा-फट से जाड़ियों में छुप जाता है और इसके बाद हमें आईडा का सीन दिखाया जाता है और आईडा ने सैंडरी कान की मदद से कावा जरूरत नहीं है पर अमाडो कहता है कि तुम्हें भी कावा की को मारने की कोई जरूरत नहीं है मेरे पास एक सीक्रेट कमांड कोड है जिससे मैं उसको डियक्टिवेट कर सकता हूँ बस इसके लिए तुम्हें मुझे उसके पास लेकर जाना होगा पर शिकामारो कहता है मैं अमाडो चिलाता ना जाता है पर्षी का मारू कुछ नहीं सुनता और उस तरफ आइडा कावाकी के पास पहुँच चुकी है और वो कहती है मैं तुम्हारी साइड हूँ बड़ कावाकी बोलता है तुम तो अपना चक्रा भी नहीं चुपा सकती मेरे पास मताना मेरे लिए मु अगर मैं उस मोमो शीकी को नहीं मार पाया तो लोड सेवन्त और उन्होंने इस विलेज को भी तक जो प्रोटेक्ट किया है सब बेकार हो जाएगा सब खतम हो जाएगा और मैं ऐसा नहीं होने दे सकता और वो आइडा को पकड़ लेता है और कहता है क्यों पूरूटो को ही नरूटो का सन होना था अगर वो मेरी तरह एक आउसाइडर होता तो चीज़े कितनी असान होती देखो भी मुझे मैं उनको भी प्रोटेक्ट नहीं कर सकता जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कितना हेल्पलेस हो मैं और ये सुनकर आइडा कावाकी का सर पकड़ लेती है औ यसी खाबा कि उन पर अटैक करने वाला होता है आइडा उसे रोक लेती है और वो दूनों शिनों भी उससे कहते हैं तुम यहां पर क्या कर रहे हो फिर शिकामारू बोलता है कि बोरूटो 12 किलोमेटर दूर है और इतने में सासके बोलता है मिर से बस 3 किलोमेटर दूर है प से पूछ रहा होता है कि क्या तो मुझे बता सकते हैं उस सब कुछ खोने के बाद कैसा लगता है पर बोरूटो को कुछ समझ रही आ रहा होता कि वो पूल क्या रहा है और फिर मोमोशी की उसे पीछे देखने को कहता है तो बोरूटो को मिदूसकी और साराडा दिखते हैं और वो उन से पूछता है कि तुम दोनों वापिस क्यों आ गई हो तो साराडा कहती है मैं भी यही जानना चाहती हूं और फिर मिदूस की अपना हेड़ बैंड उतार देता है और साराडा से कहता है कि तुम इसके पास मत जाओ यह बहुत जादा डेंजरस है और यह बोलता हुआ वो अपना सेज मोड एक्टिवेट कर लेता है और यह सब देखकर साराडा और बोरूटो दोनों ही शौक हो जाते हैं कि यह सब चल क्या रहा है और फिर हमें दुबारा से कावाकी का सीन दिखाया जाता है जहां पर दोनों शिनोवी कावाकी को कहते हैं कि तुम्हारी आख पे जो इसकार था वो कहां चले गया तो कावाकी को समझ नहीं आता कि वो दोनों क्या बोल रहे हैं पर आइडा सिच्वेशन को सम्हाल लेती है वो बात को पलट देती है और वो पूछती है कि लॉर्ड सेवन्थ का क्या हुआ तो दोनों सिनों भी बताते हैं कि उनका कोई क्लू नहीं मिला है पर हमें ये पता चल गया है कि ये सब बोरूटो का कराधरा है और ये सुनकर कावा की कहता है कि अब मैं समझ गया क्या चल रहा है और दुबारा हमें बोरूटो का सीन दिखाया जाता है जहां पर मितूस की उस मारने आया है और अभी बहुत सारे लोग और आ रहे हैं अगर तुम्हें इन से नहीं लड़ना तो तुम्हारे पास एक ही option है कि यहां से भाग जाओ और पुरूटो वहां से भागता हुआ दिखाई देता है और वो मोमशी की से पूछता है कि यह सब क्या हो रहा है तो मोमश के creation में यूज किया जाता है ये कोई ऐसी power नहीं है जो कि एक आम से लड़की यूज कर ले जो कि एक और सूसूकी भी नहीं है अमाडो को तो इसके बारे में खबर भी नहीं होगी कि आईटा ये भी कर सकती है ये actually में आईटा की desire है वो कावाकी की desire को पूरा करना चाती थी और इसी चीज ने उसकी इस ability को activate कर दिया है तुम्हारी position कावाकी के साथ change हो गई है replace हो गई है और फिर हमेशी का मारू आईटा से पूछता हुआ दिखाई देता है वो क्याता है कि क्या तुम मुझे एक और बार confirm कर सकती है कि बोरूटो ने नरूटो के साथ किया क्या था तो आईटा कहते है तुम उससे ये सवाल जितनी बार भी पूछलो answer यही रहेगा वो चीज बदलने नहीं वाली और फिर कावाकी आईटा के हाथ पे हाथ रखता है और उसे कहता है कि शिका मारू को बोलो नरूटो मर गया है और उसको बोरूटो ने मारा है और फिर हमें द और कावा की दोनों ओत्सु सूखी हो इसलिए तुम इससे अफेक्टेट नहीं हुए हो और सेम गोल्स फोर आईडा एंडा डाइमॉन पर किसी रीजन की वजह से साराडा भी अनफेक्टेड है कुल मिलाकर कुछ ही लोग है जो की असली सच्चाई को जानते हैं जिनकी मेमर और इसी के साथ चैप्टर हो जाता है एंड तो कुछ न्यू थियोरीज को लेकर हम जल्दी डिसकस करने वाले अगली वीडियो में लाइक साराडा सास के हेमावारी अफेक्टेड हुए हैं या नहीं हुए या फिर इनके अनफेक्टेड होने का रीजन क्या है नरूटो वा